SQL के तीन पार्ट्स हैं जो आज हमें पढ़ना है। एक है the data definition language, data definition language, इसको हम लिखते हैं एब्रिविएशन में D D L, D D L, data definition language. These are the three parts of the SQL. Number two है data manipulation language, data manipulation language, इसको हम बोलते हैं D M L, D M L, data manipulation language. और नंबर थ्री है द क्यूरी लैंग्वेज। कितने पार्ट्स हैं SQL के? तीन, data definition language, data manipulation language, the query language.
तीन।
Number one, the data definition language D D L. This language defines the structure in which the data is to be stored. Base table, relation, indexes and views are created with the data definition language. यानी डेटा डेफिनेशन लैंग्वेज हम डेटाबेस को क्रिएट करते हैं। यानी डेटा डेफिनेशन लैंग्वेज में वो क्यूरीज हैं, वो कमांड्स हैं जिनकी मदद से हम डेटाबेस को क्रिएट करते हैं। जो डेटाबेस के अंदर हम करते हैं उसको हम डेटा डेफिनेशन लैंग्वेज कहते हैं। यानी डेटा SQL की का वो पार्ट जिसकी मदद से हम डेटाबेस क्रिएट करते हैं उसको बोलते हैं डेटा डेफिनेशन लैंग्वेज। फिर है data manipulation language DML. It is used to insert, update and delete data present in a relation. अगर हमें कोई इसमें इंसर्ट करना है, हमने डेटाबेस बनाई, हमने डेटाबेस बनाई, डेटाबेस किस की मदद से हम बनाते हैं? डीडीएल की मदद से, डेटा डेफिनेशन लैंग्वेज की मदद से हम डेटाबेस बनाते हैं। फिर डेटाबेस में कोई चीज़ ऐड करना है, कोई चीज़ अपडेट करना है, कोई चीज़ डिलीट करना है, तो हम उसके लिए डीएमएल का इस्तेमाल करते हैं, डेटा मैनिपुलेशन लैंग्वेज का इस्तेमाल करते हैं। ओके, एक मिनट रुकना, मैं देखूंगा कम वेट करें, खुशबू है यहाँ। ओके, वापस आते हैं। इसमें डेटा डेफिनेशन लैंग्वेज में हम पहले पढ़ेंगे data types. Data types, a few basic data types are as follows. Data type क्या होता है, सबसे पहले हम डेटा टाइप को समझेंगे। डेटा टाइप ये हमें ये बताता है कि इस फील्ड में हम कौन से टाइप के वैल्यूज इंसर्ट कर सकते हैं। डेटा टाइप हमें बताता है कि किस फील्ड में हम किस तरह के वैल्यूज इंसर्ट करते हैं। फॉर एग्जांपल रोल नंबर लेंगे हम, ऊपर लिखेंगे रोल नंबर, रोल नंबर के नीचे क्या आएगा, one two three four five six आएगा ना।
Yes sir.
ये न्यूमरिक सारा है, यानी ये डेटा टाइप क्या होगा? न्यूमरिक होगा, यानी इसमें न्यूमरिक वैल्यूज आएंगे, इसमें ए बी सी डी नहीं आएगा, है ना?
Yes sir.
ओके, इसी तरह फॉर एग्जांपल हम नेम लेंगे, अगर ऊपर नेम है, नेम का डेटा टाइप क्या हो सकता है? नेम तो टेक्स्ट आता है ना, नेम में टेक्स्ट आता है, किसी का नाम वन टू थ्री फोर नहीं हो सकता है। नाम किसी का फॉर एग्जांपल किसी का नाम है इकबाल, से इकबाल है किसी का नाम, ये टेक्स्ट है I Q B A L, तो इसका डेटा टाइप क्या होगा? टेक्स्ट होगा, यानी नेम के नीचे जो भी आएगा वो टेक्स्ट आएगा, जो भी नाम आएगा वो टेक्स्ट टाइप होगा। इसी तरह तीसरा डाटा टाइप है फॉर एग्जांपल यह है date of birth, date of birth D O B. D O B में क्या आता है? इसमें न्यूमरिक भी नहीं आता है, इसमें टेक्स्ट भी नहीं आता है, इसमें क्या आता है? D D M M Y Y Y Y, है ना? पहले डेट आता है, फिर मंथ आता है, फिर ईयर आता है, है ना, डेट ऑफ बर्थ में। यानी सबों की डेट ऑफ बर्थ इसी तरह होगी ना, जो भी होगा, ठीक। जब आप डेट ऑफ बर्थ लिखते हैं फॉर एग्जांपल अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ, ठीक है, फर्स्ट जनवरी 1995 है से, तो आप क्या लिखते हो? Zero one oblique zero one oblique one nine nine five, है ना। यानी पहले डी डी आएगा, ओब्लिक एम एम आएगा, ओब्लिक वाई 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 वाई, यानी चार बार वाई, चार होता है। ये किसी की, ये किसी की भी, ये किसी की भी डेट ऑफ बर्थ की डे, डेटा टाइप होगा। यानी डेटा टाइप में छः आते हैं, सॉरी आठ आते हैं। पहले डी डी आता है, एम एम आता है, फिर चार वाई वाई आते हैं। ओके, देखिए अब इसमें कौन कौन से डेटा टाइप हम इस्तेमाल कर सकते हैं। एक हम इस्तेमाल करते हैं यहाँ स्मॉल इंट, स्मॉल इंट, ठीक है। हाँ, data type, the few basic data types are as follows. Number, it includes integers and floating point representation. It contains following data types. पहले हम नंबर पढ़ेंगे, नंबर में कौन कौन से डेटा टाइप आते हैं। पहला आता है इसमें स्मॉल इंट, डेटा टाइप है स्मॉल इंट। साइज क्या है इसका? इसका साइज है दो बाइट्स। कितना साइज है इसका? दो बाइट्स। यानी जब हम स्मॉल इंट डेटा टाइप लेंगे तो इसमें मेमोरी में दो बाइट्स मिलते हैं। तो रेंज होता है यहाँ, यानी कहाँ से कहाँ तक हम इसमें वैल्यू स्टोर कर सकते हैं। यानी हम 32,768 से लेकर 32,767 तक इसमें यूज़ कर सकते हैं। अगर कोई अगर कोई ये नंबर thirty two thousand seven hundred sixty six से छोटा है, वो इसमें नहीं आएगा। अगर कोई नंबर थर्टी टू थाउज़ेंड से सेवन हंड्रेड सिक्सटी सेवन से बड़ा है, वो भी नहीं आएगा। यानी इसका रेंज है, न इससे छोटा आएगा, न इससे, इसमें इससे बड़ा आएगा। ये रेंज है, कहाँ से कहाँ तक हम इसमें नंबर इस्तेमाल कर सकते हैं। इंटीजर इंटीजर को हम लिखते हैं डेटा टाइप इंट। इंट का मतलब हो गया इंटीजर। इसको चार बाइट्स मिलते हैं। कितने बाइट्स? चार। स्मॉल इंट को दो ही मिलते हैं, इसको चार बाइट्स मिलते हैं। जब इसके चार बाइट्स मिलते हैं तो उसका साइज़ भी बड़ा होगा। इसका साइज़ कितना है? Two one four seven four eight three six four eight से लेकर two one four seven four eight three six four seven तक, यहाँ तक इसका रेंज है। यानी नाम इससे छोटा नंबर इसमें इस्तेमाल कर सकते हैं, यूज़ कर सकते हैं, ना इससे बड़ा नंबर फोर्टी सेवन से बड़ा नंबर इस्तेमाल कर सकते हैं। फिर है बिग इंट। बिग इंट इसके मिलते हैं आठ बाइट्स। ये डिपेंड करता है। फॉर एग्जांपल अगर हमें स्टूडेंट्स का रोल लेना है तो वो दो दो इंट्स में ही हो सकता है, वो स्मॉल इंट होगा। अगर हम फॉर एग्जांपल लेंगे आज दुनिया की आबादी कितनी है, दुनिया की आबादी अगर रिकॉर्ड करनी है तो उसके लिए क्या चाहिए? बड़े नंबर चाहिए। तो उसके लिए हम इंटीजर इस्तेमाल करेंगे करेंगे चार बाइट्स, या बिग इंट इस्तेमाल करेंगे आठ बाइट्स। या हमें देखना है हमें कितने कितनी मेमोरी चाहिए, इसी के हिसाब से इस्तेमाल करते हैं। फिर है डेसिमल। इंटीजर में डेसिमल नहीं इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर कोई पॉइंट वेरिएबल पॉइंट नंबर होगा जिसमें बीच में पॉइंट होगा, वो हम इसमें इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। तो पॉइंट के लिए अलग डेटा टाइप है, उसको डेसिमल बोलते हैं। पॉइंट के लिए अलग डेटा टाइप है, उसको डेसिमल बोलते हैं और उसको लिखते हैं D S dash P comma S. हाँ, फिर या एक और डेटा टाइप न्यूमरिक। न्यूमरिक इसको हम लिखते हैं num P comma S, P comma S numeric. इसमें ये डेटा टाइप्स है न्यूमरिक।
सर पी कम एस
हाँ, पी कॉमा एस में बताऊंगा, पी होगा प्रिसिशन। प्रिसिशन क्या होता है? देखें मैंने लिखा ऊपर, P is precision number of digits to the left of the decimal point. अच्छी बात है आपने पूछा। Number of digits to the left of the decimal point. आपने देखा कोई आप डेसिमल पॉइंट लिखते हो ना, डेसिमल नंबर, तो उसके दो पार्ट्स होते हैं। एक एक पार्ट होता है डेसिमल के लेफ्ट में, एक पार्ट होता है डेसिमल के राइट में, है ना।
Yes sir. Right.
फॉर एग्जाम्पल मैं लिखता हूँ ten point two five, ten point two five है ना, तो पॉइंट के लेफ्ट में टेन है, पॉइंट के राइट में क्या है ट्वेंटी फाइव।
Two five.
जो पॉइंट के लेफ्ट में आता है उसको बोलते हैं प्रिसिशन, लिखते हैं यहाँ पी।
बात आएगी समझ में? And S is S is S is scale.
Yes sir.
S को हम क्या बोलते हैं? Scale. Number of digit to the right of the decimal point, right में कितने हैं वो गए स्केल, वो ये पी कमा एस। आगे बात समझ में? यानी डेसिमल पॉइंट के लेफ्ट में कितने वो पी है, डेसिमल पॉइंट के राइट में कितने डिजिट्स हैं वो एस है, that is S, that is scale.
Yes sir. Right S पे।
Okay, इसी तरह न्यूमरिक, इसमें भी हम लिखते हैं num P comma S, same है जैसे ऊपर है यहाँ भी सेम है, वही उसका काम है। फिर है float, float P comma Q, P is number of digits, Q represent the number of digits to the right of the decimal point. यहाँ भी लेकिन इसका रेंज ज़्यादा है, फ्लोट का रेंज ज़्यादा है, इसका रेंज है यहाँ भी है, यहाँ है पी कमा क्यू, पी हो गया number of digits to the left of the decimal point, Q हो गया number of digits to the right of the decimal point. बात आ गया समझ में? ओके, तो इसका रेंज है zero point one e raised power minus three hundred seven to zero point nine e raised power three hundred eight. ये बात आपको समझ नहीं आई होगी, ये ई क्या है? ई का मतलब हो गया टेन, क्या हो गया ये? ई क्या हो गया? ई मीन्स टेन, यानी इसका मतलब है zero point one e raised power minus three hundred seven का मतलब हो गया zero point one into ten raised power minus three hundred seven. Understand? Zero point one e raised power three hundred seven हो गया zero point one into ten raised power minus three hundred seven तो zero point nine into ten raised power three hundred eight, यानी इतना बड़ा इसका रेंज है फ्लोट का। Ten raised power minus three hundred seven कितना हो गया? टेन कितनी बार? Ten into ten into ten into ten कितनी बार? Three hundred seven times minus side, minus side में। इसी तरह दू, दूसरे साइड में पॉजिटिव साइड में क्या है? Zero point nine into ten raised power three hundred eight, zero point nine into ten into ten into ten into three hundred eight times, यानी इतना बड़ा इसका रेंज है, बहुत बड़ा रेंज है। यहाँ कहाँ इस्तेमाल कर, इतना बड़ा रेंज में कहाँ इस्तेमाल होता है? या हम तब देखते हैं, फॉर एग्जांपल हमें निकालनी है what is distance between sun and the earth, ठीक है, तो वहाँ इस नंबर, इतना बड़ा नंबर इस्तेमाल होता है। यहाँ जब सबसे बहुत छोटा नापना हो, what is the radius of the, what is the radius of the electron या what is the radius of the atom, atom की रेडियस क्या है, तो वहाँ हम इनका इस्तेमाल करते हैं, इन नंबर्स का, इन छोटे नंबर का, बड़े नंबरों का। बाकी आम जिंदगी में इन नंबर का इस्तेमाल हम नहीं करते हैं।
ये हो गए नंबर डेटा टाइप। नंबर के सब टाइप्स क्या हैं? स्मॉल इंट दो बाइट्स लेता है, इंटीजर चार बाइट्स, बिग इंट आठ बाइट्स लेता है। डेसिमल, डेसिमल के दो पार्ट्स हैं, पी कामा एस। पी हो गया प्रिसिशन, एस हो गया स्केल। पी मीन्स कि डेसिमल पॉइंट के लेफ्ट में कितने डिजिट्स हैं, एस हो गया डेसिमल पॉइंट के राइट में कितने डिजिट्स हैं। इस तरह हो गया न्यूमरिक, इसको लिखते हैं नाम पी कामा एस। पी हो गए डेसिमल पॉइंट के लेफ्ट में कितने हैं, एस हो गया डेसिमल पॉइंट के राइट में कितने डिजिट्स हैं। फ्लोट पी कामा क्यू, यहाँ पी क्यू है, पी हो गए डेसिमल पॉइंट के लेफ्ट में कितने डिजिट्स हैं और क्यू का डेसिमल पॉइंट के राइट साइड में कितने डिजिट्स हैं। यहाँ लेकिन फ्लोट में रेंज बहुत ज़्यादा है, यहाँ है zero point one e raised power minus three hundred seven to zero point nine e raised power three hundred eight, ये इसका रेंज है, बहुत बड़ा रेंज है। ओके, कैरेक्टर और केयर, कैरेक्टर और केयर ये एक और डेटा टाइप है। कैरेक्टर यानी नंबर ऊपर है, कैरेक्टर नंबर में सिर्फ नंबर हम लिखते हैं, वन टू या डेसिमल पॉइंट लिखते हैं। लेकिन अगर हमें टेक्स्ट लिखना हो, हमें किसी का नाम लिखना हो, ठीक, हमें बुक का नाम लिखना हो, तो हम वहाँ वन टू का इस्तेमाल नहीं करेंगे, वहाँ नंबर सिस्टम नहीं आएगा, यानी नंबर ये डेटा टाइप नहीं आएगा। वहाँ हम क्या डेटा टाइप इस्तेमाल करते हैं, वहाँ हम डेटा इस्तेमाल करते हैं कैरेक्टर और char. Specifies fixed length character string, it is format is char n. इसका फॉर्मेट क्या है, केयर एन, यानी एन हो गया इसका साइज, एन हो गया इसका साइज, यानी अगर केयर फोर है तो साइज हो गया फोर, अगर केयर टेन है तो साइज हो गया इसका ten. Values of this type, values of this type must be enclosed, must be enclosed within single quote, within single quotes और डबल कोट्स। इसमें हम यहाँ वैल्यूज किस में रखते हैं, या सिंगल कोट में रखते हैं या डबल कोट में रखते हैं। कोट किसको बोलते हैं, Q U O T. Quote हम बोलते हैं इन्वर्टेड कॉमास को, इन्वर्टेड कॉमास को हम क्या बोलते हैं, कोट बोलते हैं। या हम सिंगल इन्वर्टेड कॉमास में रखते हैं या हम डबल इन्वर्टेड कॉमास में रखते हैं, तब भी वो कैरेक्टर कहलाएगा। It is maximum size is two fifty six characters. तो ज़्यादा से ज़्यादा साइज कितना होगा इसका, टू फिफ्टी सिक्स कैरेक्टर्स, यानी इससे ज़्यादा हमें चाहे भी नहीं। अगर किसी का नाम होगा, फॉर एग्जांपल किसी का नाम फारूक है, तो इसमें कितने कैरेक्टर्स आते हैं फारूक में, F A R double O Q, F A R double O Q, छः आते हैं।
ठीक है, यहाँ हम लेंगे कंप्यूटर। कंप्यूटर में कितने कैरेक्टर्स आते हैं? C O M P U T E R, आठ आते हैं। ठीक है, तो ज़्यादा से ज़्यादा इसका रेंज 256 से ज़्यादा नहीं होगा किसी का भी, टेक्स्ट का भी, टू फिफ्टी सिक्स कैरेक्टर से ज़्यादा नहीं होगा। तो इसका जो रेंज है वो टू फिफ्टी सिक्स कैरेक्टर्स है। It is default size one byte. इसका साइज कितना है? एक byte. Varchar data type store strings of varying length. अगर हमें वेरिंग लेंथ क्या है, फॉर एग्जांपल अगर हम केयर इस्तेमाल करेंगे, क्या करेंगे इस्तेमाल? केयर, हमने केयर टेन इस्तेमाल लिखा, केयर टेन यानी साइज क्या हो गया? टेन। ठीक है, तो इसको कितने बाइट्स एलोकेट हो गए? टेन बाइट्स एलोकेट हो गए। फिर मैंने किसी जगह फॉर एग्जांपल मैंने चार ही डिजिट इस्तेमाल किए, मैंने बुक लिखा, इसमें कितने हैं? चार, चार ही आ गए, लेकिन बाइट्स कितने इस्तेमाल मैंने किए? दस, जो छः होंगे वो ज़ाया हो गए। अत कत गई मेमोरी एलोकेट? दह, दह मज कत कर इस्तेमाल? ोर, शे गई ज़ाय। इसके लिए इसकी तदारुक के लिए या इस ड्रॉबैक को ख़त्म करने के नया डेटा टाइप आ गया फिर, जिसको बोलते हैं वेयर केयर। इसमें हमें अगर चार कैरेक्टर हैं चार ही बाइट्स मिलेंगे, अगर मैं दस कैरेक्टर हैं दस बाइट्स मिलेंगे, अगर मैं पंद्रह कैरेक्टर हैं पंद्रह बाइट मिलेंगे। जितने कैरेक्टर्स होंगे इतने बाइट मिलेंगे। Store strings of varying length, the length can be specified between one and fifteen thousand. ठीक है, तो इसकी जो मैक्सिमम लेंथ है वो फिफ्टीन थाउजेंड हो सकती है और मिनिमम कितने? एक, एक से पंद्रह हज़ार तक। लेकिन जितने हमें चाहे हम उतने इस्तेमाल करें, है तो पंद्रह हज़ार तक, लेकिन अगर मैंने कंप्यूटर लिखा तो इसमें कितने आ गई? सात या आठ, तो आठ ही बाइट से लेगा, इतनी जगह लेगा। अगर मैंने फॉर एग्जांपल कोई बड़ा नंबर लिखा, ठीक, तो जितने जितने उसमें कैरेक्टर होंगे उतना ही आएगा। एक और डेटा टाइप इसमें डेट, या मैं अभी बोलता है डेट, यानी हमारे किसी की डेट ऑफ बर्थ लिखनी है तो उसमें डेट आता है। हमें किसी का डेट ऑफ, आप किसी कंपनी में नौकरी लगती हो तो वहाँ डेट ऑफ ज्वाइनिंग लिखते हैं, तो डेट ऑफ ज्वाइनिंग क्या हो गया? वो भी डेट हो गया। ठीक है, आपने स्कूल में एडमिशन ले लिया, डेट ऑफ एडमिशन, वो भी डेट हो गया। ठीक है, आपने कब टेंथ पास किया, किस डेट पे टेंथ पास किया, तो वो भी डेट ऑफ पासिंग एग्जामिनेशन, वो भी डेट हो गया। यानी उसको हम data type, date data type बोलते हैं। वहाँ न नंबर आएगा न कैरेक्टर आएगा, वहाँ अलग से एक डेटा टाइप आएगा जिसको हम डेट बोलते हैं।
It is used to store data dates इसमें हम डेट टाइप हम डेट स्टोर करते हैं। The default date format is M M D D Y Y तो इसका किस तरह, किस तरीके से हम स्टोर करते हैं, वो कौन सा फॉर्मेट है? M M D D Y Y ये डिफ़ॉल्ट है। डिफ़ॉल्ट हो गया जो वहाँ से ही है, हम इसको चेंज कर सकते हैं। लेकिन वहाँ से क्या है? डिफ़ॉल्ट क्या है? D D M M D D Y Y okay default का मतलब होगा फॉर एग्जांपल जैसे आप जैसे आप बाज़ार से लग ये फ़ोन लाते हो एंड्रॉयड फ़ोन है ना? तो जब उसको ओपन करते हो तो वहाँ स्क्रीन खुद ब खुद आती है, वहाँ से आप सेट नहीं करते हो। वहाँ खुद इसको स्क्रीन आती है, जब ऑन करते हो तो वो क्या हो गया? डिफ़ॉल्ट स्क्रीन वो हो गई डिफ़ॉल्ट स्क्रीन। आप उसको फिर चेंज भी कर सकते हो। You can change it लेकिन वहाँ से एक विंडो जो खुद ब खुद आते हैं उसको बोलते हैं डिफ़ॉल्ट। तो यहाँ डिफ़ॉल्ट फॉर्मेट क्या है? M M D D Y Y यानी एम एम डी डी वाई मतलब क्या हो गया? मंथ आएगा, पहले मंथ आएगा, फिर डी डी डेट आएगा, फिर वाई वाई फिर ईयर आएगा।
हाँ पावर
यानी अगर मेरी अगर मेरी डेट ऑफ़ बर्थ है फॉर एग्जांपल मेरी डेट ऑफ़ बर्थ है,
हफ्सा क्या क्या पढ़ने कहीं।
अगर मेरी डेट ऑफ़ बर्थ है पाँच अगस्त 2004 तो कैसे लिखा जाएगा? क्वेश्चन है, अगर मेरी डेट ऑफ़ बर्थ है पाँच अगस्त 2004 तो इस फॉर्मेट में हम कैसे लिखेंगे M M D D Y Y में? पहले क्या आ गया, आ जाएगा एम एम मंथ मंथ कौन सा है? पाँच अगस्त है ना, ठीक है, तो आठ आएगा, ज़ीरो एट पहले आएगा, फिर क्या है डी डी, फिर ज़ीरो एट आएगा, फिर ईयर आएगा, ईयर क्या two thousand four, zero four आएगा। A date time column takes eight bytes, ये कितने बाइट्स लेता है? एट बाइट्स। कैसे एट बाइट्स? एम एम के लिए दो, फिर डैश है, डैश के लिए एक हो गए तीन, डी डी के लिए दो हो गए पाँच, फिर डैश है एक हो गए छः, वाई के लिए दो कितने हो गए आठ। अंडरस्टैंड? ये आठ बाइट्स लेता है। A date time, a date time column takes eight bytes of disk storage, यानी मेमोरी में एट बाइट्स लेता है। The small date time column takes four bytes of storage. अगर हम स्मॉल डेट टाइम इस्तेमाल करेंगे तो हाँ वो सिर्फ चार बाइट्स लेता है स्मॉल डेट टाइम।
The time stamp S describes both date and time in the format Y Y Y Y M M D D H H M M S S. हाँ, अगर हमें, अगर हम एक और टाइप इस्तेमाल करेंगे डेट का, टाइम स्टैम्प एस, अगर हम टाइम स्टैम्प डेट इस्तेमाल करेंगे तो इसमें किस फॉर्मेट में आएगा? टाइम स्टैम्प में पहले वाई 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 यानी ईयर आएगा, फिर डैश, फिर एम एम मंथ आएगा, फिर डी डी यानी डेट आएगा, फिर एच एच यानी आवर कौन सा घंटा था, एम एम कौन सा मिनट था, एस एस कौन सा सेकंड था। जैसे आपने देखा होगा जब आधार बनाते हो ना, आधार कार्ड, तो आए कि सरी, हेलो,
Yes sir.
अब नर खस जरा। जब आधार कार्ड बनाते हैं ना,
Sir ना।
नरसना के, जब हम आधार कार्ड बनाते हैं, जब हम आधार कार्ड का रिसीट निकालते हैं तो आप उसको देखिए, उसके ऊपर लिखा होता है ईयर भी लिखा हो, डेट भी लिखा होता है, मंथ भी लिखा होता है, ईयर भी लिखा होता है, और उसके साथ होता है टाइम भी लिखा होता है।
सर
ठीक है, उसमें टाइम भी साथ में लिखा होता है, कौन सा घंटा है, कौन सा मिनट है, कौन सा सेकंड है।
यस सर।
ठीक है, तो अगर हमें वो ऐसा डेट चाहिए तो हम क्या करेंगे, टाइम स्टैम्प का इस्तेमाल, यानी अगर टाइम स्टैम्प इस्तेमाल करेंगे तो उसमें कौन किस तरह का डेट आएगा, वो डेट ऊपर लिखा आएगा, जिसमें डेट भी होगा, डे भी, डेट भी होगा, मंथ भी होगा, ईयर भी होगा, और साथ में क्या होगा, टाइम भी होगा, यानी कौन सा घंटा है। फॉर एग्जाम्पल आपने दो बजकर चालीस मिनट पंद्रह सेकंड पे किया, वहाँ आएगा ज़ीरो टू चालीस, फिर हो गया पंद्रह सेकंड फिफ्टीन, ये लिखा आएगा। ओके, ये हो गए डेटा टाइप्स, यानी हम इस्तेमाल करते हैं तीन किस्म के डेटा टाइप्स। अगर हमें नंबर्स इस्तेमाल करने हो, नंबर्स के लिए हम नंबर इस्तेमाल करते हैं, नंबर डेटा टाइप इस्तेमाल करते हैं। इसके फिर सब टाइप्स है, small int, integer, big int, decimal, numeric, float. अगर हम नंबर का इस्तेमाल करना है या हम इस्तेमाल इस्तेमाल करते हैं, चाहे डेसिमल नंबर हो या इंटीजर हो, वो सब के सब नंबर में आते हैं। अगर हमें टेक्स्ट लिखना है तो हम कैरेक्टर या केयर का इस्तेमाल करें, अगर टेक्स्ट लिखना हो। अगर हमें डेट लिखना हो तो हम डेट का इस्तेमाल करेंगे। यानी SQL में कितने टाइप्स के डेटा टाइप्स हैं? SQL में कितने टाइप्स के डेटा टाइप हैं?
तीन किस्म के डेटा टाइप्स हैं, एक है नंबर, दूसरा है केयर यानी करेक्टर, तीसरा है डेट।
डेट।
ठीक है, ये तीन तरह के डेटा टाइप्स हैं SQL में, ये याद करना ये, ठीक है, इसमें आता है, ये डेटा टाइप्स आते हैं। इंशाल्लाह कल हम पढ़ेंगे SQL कमांड्स। ये थोड़ा आपको आज आज का लेक्चर थोड़ा थोड़ा आपको डिफिकल्ट लगा होगा।